नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 25 जनवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है। शुभकृत नाम संवत्सर है। सूर्य का उत्तरायण चल रहा है। शिशिर ऋतु है। माघ महीना है। शुक्ल पक्ष की चौथी तिथि है। नक्षत्र पूर्वा भाद्रपदा है। योग परिघ है। दिन का जो करण है वह विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर ग्यारह बजकर सोलह मिनट से लेकर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर एक बजकर तीन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट से लेकर दो बजकर एक मिनट तक और यमगंड काल सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट से लेकर नौ बजकर चौवन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा कुंभ राशि में भ्रमण करेगा। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा मीन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ युति योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। तो फिर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। खास करके आपके घर के जो महिला वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप ट्रैवलिंग कर सकोगे या फिर घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन जो है वह आपके लिए सामान्य साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लाभ दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है या फिर महत्वपूर्ण निर्णय आप ले सकते हो। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आपको आ सकते हैं। ज़रूर उस पर काम कीजिए, आगे जाके वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए आज। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो कुछ अच्छे इंट्यूशंस आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आज के दिन आपको अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में समस्या जो है वो आपको आ सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। दोपहर के बाद आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। कॉन्फिडेंस या फिर ऊर्जा या फिर एनर्जी लेवल भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दोपहर दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। दोपहर का जो समय है, दोपहर तक का जो समय है, उसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। तो ध्यान रखिए, थोड़ा सा आपको चौकन्ना रहना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय छोटे हो या बड़े, आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। आज का जो दिन है काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आपको थोड़ा चौकन्ना रहना होगा। ऑफिस पॉलिटिक्स जैसी बातें हैं वो उभर कर सामने आ सकती है। आज के दिन पैसे के लेन देन के मामले में कोई भी ट्रांजैक्शन बड़े हो या छोटे बिल्कुल भी नहीं करना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा।
आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण और काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो आज के दिन आपको कुछ अच्छे नए इंट्यूशंस वगैरह मिल सकते हैं जो कि आपके भविष्य भविष्य के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन आप थोड़ा घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें अगर आप किसी के रिलेशनशिप में तो उनके साथ घूमना फिरना हो सकता है। संपूर्ण दिन जो है वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, लेकिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगी। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। दोपहर के बाद का जो समय उसमें बहुत ज़्यादा एक्टिव होंगे। आज के दिन वैवाहिक जोड़ीदार और आपके जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन रहेंगे वो सोच समझ कर करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। आज का जो दिन है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आज के दिन आपको इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं, लेकिन अगर आप स्ट्रेस में हो तो स्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, जो भी इंट्यूशंस आएंगे उसके ऊपर ज़रूर ध्यान दीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वह पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही की राशि में भ्रमण करेगा। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है। यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है, तो स्वयं पर थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 25 जनवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।